ब्रेकिबात पर से आपका स्वागत रसमे कुल के साथ हजरत मुहिनुद्दिन सरकार की ग्यारवे सद्भावना उर्स का समापन किया गया इस दोरान सरकार के आस्ताने बे चादर शरीफ पेश की गई साथ ही शहर की जानी मानी हस्तियों ने भी शिर्कत की कौमी एक्ता की प्रतीक प्रख्याद सूफी संथ हजरत मुहिनुद्दिन सरकार के चार दीवसी ग्यारवे सद्भावना उर्स का समापन सुमवार को कुल की फातिहा के साथ हो गया वहीं उर्स के चौथे दिन समापन अफसर पर मुहिनुद्दिन सरकार की मजार पर जियारत क लिए जायरिनों का हुजू मुम्रा सुनवार को जोहर की नमाज के बाद कुल की रसमा अदा की गई सबसर पर कुल की महफिल का अगाज हुआ जिसमें मशूर कवालों ने बहतरीन नातिया कलाम पेश कर खूब वह वही लूटी वहीं जायरिन भी कलाम सुनकर खूब जूमे कुल के छीटे हर जायरिन तक पहुँचे उसके लिए पूरे दरगहा परीस्वर में विशेश इंतजाम किये गए इस मौके पर नीमा जिले सही दूर दराज से भी जायरिन सरकार के आस्ताने पर जियारत करने पहुचे इस दोरान दरगहा पहुच मार्ग सुबह से शाम तक जायरिनों से भरा नजर आया कुल की रस्म के बाद सभी जायरिनों के लिए लंगरे हाम का आयोजिन किया गया जिसमें सभी जाईरिनों ने तबर्रुक तक्सीन किया गया इस अफसर पर सर्वसमात जन कोमी एकता का संदेश देते हुए सरकार के आस्ताने पर पहुचे और जियारत कर देश में अमन चेन की दुआये मांगी इस मौके पर दर्गहा कमीटी के द्वारा कुल की रसम में पहुचे जन प्रतिनीधियों वरिष्ट जनों का साफा पहना कर स्वागत किया गया समापन अफसर पर विधायक दिलिप सिंग परिहार, उम्राव सिंग गुर्जर, मुन्ना दुर्रानी, वरिष्ट पत्रकार, राके सोन, साईद भाई चोधरी, इकबाल कुरेशी, डॉक्टर सुशील, डोसी, हिदायत उल्ला खान सहीद कई गन्माने नागरिक मौदूद थ जुसका दर्गहा कमेटी शुक्रिया अदा करती है. इस अफसर पर कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता उम्राव सिंग गुल्जर ने कहा बाबा साहिब एक अजीम सक्षियत थे. उन्होंने जीवनभर्ड लोगों की परिशानियों को दूर किया, आज उनको याद कर उनका ग्यारवा सदभावना उर्स मनाया जा रहा है और हमेश्य उनकी याद में यह सदभावना उर्स मनाया जाएगा. बाबा साहब की याद में अपने लिए पुष्मी किया, उनमें वाले लिए साथक ने थी, इसे मरक्चंस है, वही रोगों की शिवा कट्रेक काम किया है, वही सालों के उनको याद कर खिया जाएगा, इस मौके पर डॉक्टर सुशील डोसी ने कहा कि हजरत मोहिन उद्दिन सरकार एक ऐसी शक्षियत है जिन्होंने अपना पूरा जीवन पीडितों की पीड़ा दूर करने में गुजार दिया, उन्होंने ना कभी अच्छे कपड़े पहने और ना कभी स्वादिष्ट भोजन चखा, उन्होंने अपना जीवन एक साधे अंदाज में गुजारा, उन्होंने हमीशा सर्व समाजन को एक नजरिये से देखा, चाहे वह हिंदु हो, चाहे वह मुस्लिव हो, आपने पड़दे लेने से पेले कई लोगों के दुबदर्द दूर कर दिये, बच्चे के दिल म जिन्हों ने कभी अच्छा कपड़ा नहीं पेना, लोगों के हर व्यक्ति के लिए, हर दुखदर्दी के लिए ये वो बाबा काम आए, जिनका आज 11 वाउस है,